मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर अनिल अग्रवाल। आज हम बात करेंगे biliary cirrhosis की। जिस तरह से आपने सुना होगा लिवर सिरोसिस होता है, उसी तरह से एक बीमारी होती है biliary cirrhosis. और ये अधिकतर होती है कि जब व्यक्ति को जॉन्डिस हो जाता है, और जॉन्डिस मैंने पहले कई बार बताया है कि जॉन्डिस की कई वैरायटी होती है, जैसे हीमोलिटिक जॉन्डिस होता है, इन्फेक्टिव जॉन्डिस होता है, ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस होता है। तो ये biliary cirrhosis जो होता है वो ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस की वजह से होता है, और उसका वजह चाहे तो वो बाहर की से कोई लीवर के ऊपर प्रेशर पड़ रहा है या लीवर के अंदर जो है कहीं पर ऑब्स्ट्रक्शन आ रही है जिसकी वजह से ये ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस हो रहा है। तो दोनों ही में से कोई सी भी वजह हो, लेकिन अगर ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस है तो फिर biliary cirrhosis होने के चांस बढ़ जाते हैं। और हमने ये भी देखा है कि अधिकतर महिलाओं के अंदर ये रोग ज़्यादा देखने के अंदर आता है। और शुरुआत में तो रोगी को दर्द हो भी सकता है, पेट में दर्द नहीं भी हो सकता है, दोनों ही चीज़ें हो सकती है कि है या नहीं है दर्द। शुरू में तो इसी तरह चलता है, लेकिन अभी मैं आगे बताऊंगा कि दर्द कब शुरू होता है। और फिर जिस तरह की ऑब्स्ट्रक्शन जैसे हमने बताई, अगर उसकी जिस तरह की नेचर होगी ऑब्स्ट्रक्शन की, अगर वो थोड़ा है, पार्शियल है या कंप्लीट है, तो उसके हिसाब से फिर जो उसका जॉन्डिस की जो डिग्री है वो भी उसके हिसाब से ही होती है कि काफ़ी ज़्यादा जॉन्डिस हो रहा है या कम जॉन्डिस हो रहा है। तो इसके अंदर फिर जब जॉन्डिस होता है तो क्या होता है कि जो हमारी पॉटी का रंग होता है वो हल्का पील हो जाता है, मतलब एकदम सफ़ेद रंग की नहीं होती है लेकिन पीले से रंग की ही होती है। लेकिन यूरिन का रंग जो है वो बहुत ज़्यादा डार्क हो जाता है, ये डार्क येलो होता है, जिस उसकी वजह ये होती है क्योंकि उसके अंदर बिलीरुबिन ज़्यादा होता है। जब बिलीरुबिन यूरिन में ज़्यादा होता है तो उसका रंग ज़्यादा पीला दिखाई देता है, जबकि स्टूल का रंग जो है वो सफ़ेद वाली साइड पे जा रहा होता है। और इसके अंदर जब लीवर भी लार्ज हो जाता है, जैसे मैंने बताया, क्योंकि जब लीवर की ही बीमारी की वजह से ऐसा हो रहा है तो लीवर भी जब हम चेक करते हैं तो हमें ज़्यादा मिलता है। लेकिन स्प्लीन की कोई ज़रूरी नहीं है कि वो ज़्यादा बड़ी हुई मिले या ना मिले, दोनों तरह से बात हो सकती है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। लेकिन रोगी को जो है वो फ्लैचुलेंस बहुत ज़्यादा बननी शुरू हो जाती है, मतलब उसको गैस पेट में बहुत ज़्यादा बनती है, उल्टी आने की रहती है कि भाई उल्टी आएगी उल्टी आएगी, ऐसा उसके सारा दिन मन करता रहता है। और खुजली भी उसके शरीर के ऊपर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है कि ईचिंग उसको सारे शरीर पे हो रही है, उसका भी कारण बिलीरुबिन ही होता है। और इसके साथ में इन्फेक्शन भी हो सकता है रोगी को। अगर मान लीजिए अगर उसको इस साथ में इन्फेक्शन की भी प्रॉब्लम आने लगी है तो फिर उसको बुखार भी आना शुरू होगा, बुखार आ गया फिर ठीक हो गया, फिर आ गया फिर हो गया। और जब बुखार भी आना शुरू हो जाता है तो इसका मतलब कि रोगी का बीमारी ज़्यादा बढ़ती जा रही है। फिर उसके बाद में उसके ऊपर वाले पेट के हिस्से में दर्द भी रहना शुरू हो जाता है। फिर उसको दर्द को, जैसे मैंने शुरू में तो बताया था ना, कभी दर्द हो, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, लेकिन जब बीमारी ज़्यादा बढ़ जाती है तो फिर उसको यहाँ पर दर्द भी रहता है। रोगी को भूख लगनी भी बंद हो जाती है। ये सारे ही biliary सिरोसिस के जो सारे symptoms हैं। हाँ, अगर शुरू में ही जब अगर रोग का पता लग जाता है तो उसके अंदर कुछ दवाइयाँ देके भी होम्योपैथिक की हम इसे ठीक कर सकते हैं, या बाहर से अगर प्रेशर पड़ रहा है, जैसे मैंने बताया था एक्स्ट्रा हेपेटिक अगर कोई कारण है उसका ऑब्स्ट्रक्शन का, तो वो सर्जरी करके भी ठीक किया जा सकता है, जिससे कि रोगी पूर्णतः ठीक भी हो जाता है। और नहीं तो जब बीमारी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है तो उस वक्त फिर इलाज और सर्जरी वगैरह की भी इतनी ज़्यादा उपयोगिता नहीं रह जाती है। इसलिए अगर हमें शुरू में ही इस रोग का निदान हो जाता है तो फिर इसे ठीक करने में बहुत आसानी होती है। आज मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूं दोस्तों, फिर मिलेंगे और फिर मैं कुछ नई एक चीज़ लेकर आऊँगा। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।